किसी छोटे से गांव में एक गरीब आदमी रामू रहता था। वह दिन रात बहुत मेहनत करता था। वह सब्जियां बेचकर अपना और अपनी पत्नी का पेट भरता था। एक शाम रामू अपने घर काम से लौट रहा था, तभी उसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसे बहुत सारी चोट लग जाती है। गांव के लोग उसे अस्पताल लेकर जाते हैं। दूसरी तरफ संध्या को गांव के एक आदमी ने रामू के बारे में बताता। वह बहुत परेशान हो जाती है और रामू को देखने के लिए अस्पताल के लिए चली जाती है।
ये क्या हो गया जी, आपको तो बहुत चोट आई है। हे भगवान, आपका बहुत धन्यवाद, मेरे पति की जान बचा ली, वरना पता नहीं आज क्या हो जाता।
अरे रोती क्यों हो, मैं जल्दी ही ठीक हो जाऊंगा।
दस दिन बीत जाते हैं। संध्या रामू को घर ले आती है, लेकिन रामू अभी काम नहीं कर पा रहा था।
<laughs> घर का राशन भी खत्म होने वाला है। हमारे पास खर्चे को कुछ ही पैसे बचे हैं। अब हम कैसे अपना घर चलाएंगे? आप भी पूरी तरह सही नहीं हुए हैं।
एक दिन रामू का दोस्त सुरेश घर पर आता है।
रामू, अब कैसा है भाई तू? मैं ठीक हूँ भाई, लेकिन अभी बहुत कमजोरी है, मैं अभी काम नहीं कर पाता।
संध्या खाना बना रही थी। वो सबको खाना परोसती है। सुरेश खाना खा के कहता है,
अरे वाह भाभी, आपके हाथों में तो जादू है। ऐसा राजमा चावल मैंने आज से पहले कभी नहीं खाए। भाभी, आपको ढाबा खोल लेना चाहिए।
संध्या और रामू को सुरेश का आइडिया अच्छा लगता है। और एक दिन रामू संध्या से कहता है,
संध्या, मुझे सुरेश का आइडिया बहुत अच्छा लगा। जिस तरह के अभी हमारे हालात हैं, ऐसे में तो ढाबा खोलना ही सही लग रहा है। तुम्हारे हाथों में भी जादू है, घर की आर्थिक स्थिति भी बहुत खराब है। मैं अभी तुम्हारी मदद वैसे भी नहीं कर पाऊंगा।
आप इतने परेशान क्यों होते हो? जिंदगी में दुख सुख तो आते जाते रहते हैं। आप परेशान ना हो, मैं कल से ही राजमा चावल का ठेला लगाने जाऊंगी।
घर के हालात को देखकर संध्या रामू की बात मान लेती है और अगले दिन एक राजमा चावल का एक स्टॉल खोल लेती है। संध्या सुबह से इंतजार कर रही थी कि कोई ग्राहक आए और उसके राजमा चावल खाए। कुछ ही देर में वहां एक आदमी आता है जो संध्या से राजमा चावल मांगता है। संध्या बहुत खुश हो जाती है। पहले दिन संध्या के पास ज्यादा ग्राहक नहीं आते और वह उदास होकर घर चली जाती है।
आज मेरे ठेले पर ज़्यादा लोग नहीं आए और ना ही ज़्यादा कमाई हुई। ऐसे चलता रहा तो हमारा घर कैसे चलेगा?
तुम हिम्मत मत हारो, आज पहला दिन था, कल से एक नई उम्मीद के साथ जाओ। मुझे विश्वास है कि सब अच्छा ही होगा।
अगले दिन संध्या के ठेले पर धीरे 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 कर लोग आ रहे थे और काम ठीक चल रहा था।
भाई वाह, क्या राजमा चावल है, मज़ा ही आ गया। मुझे तो एक प्लेट और देना और पैक भी कर दो।
संध्या ये सब सुनकर बहुत खुश हो जाती है और उसका ठेला बहुत लोकप्रिय हो जाता है। दूर दूर से लोग आने लगते हैं। दिन बीतते गए, रामू भी बिल्कुल सही हो गया था। उन दोनों ने मिलकर काम को बहुत अच्छे से संभाल लिया था और सारी परेशानियां अब खत्म हो गए।